वंदे मातरम, भारत माता की जय, जय हिंदू राष्ट्र। मेरे प्यारे सभी भाई और बहनों, आज सुबह hemant lohiya जी की उनके ही घर में काम करने वाले एक ZIHADI ने गला रेत करके सरतन से जुदा के पैटर्न में हत्या कर दी और इसकी जिम्मेदारी फिर ली है TRF ने। TRF कौन है? TRF है लश्कर तैयबा से जुड़ा हुआ एक खतरनाक संगठन। लश्कर तैयबा कौन है? लश्कर तैयबा गज़वाए आलम के लिए काम करने वाला एक संगठन है। गज़वाए आलम क्या है? गज़वाए आलम जो है वो एक आसमानी किताब के पूरे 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 जो उसके नियम हैं, उनके बनाए हुए खूनी नियम हैं, उनको पूरी दुनिया में लागू करना चाहता है। इसी की एक सीढ़ी है गज़वाए हिंद। इसी गज़वाए हिंद के तहत भारत के अंदर लोगों का सरतन से जुदा किया जा रहा है, जो मुशरिक हैं, जो शिर्क हैं, जो काफिर हैं या जो मुर्तद हैं, उनकी निर्ममता से हत्या की जाती है। इसी में से अब मैं बार बार हमेशा कहता हूँ कि आपका रसोईया, आपका डिलीवरी बॉय, आपका ड्राइवर, आपका माली, आपका कारपेंटर, आपका प्लम्बर, ये जब आपके घर में आने वाले होते तब इनका अच्छे से तहकीकात कीजिए, मालूम कीजिए। थोड़े से कम पैसे या थोड़े से सेवा का अधिक भाव देख करके जो कि झूठा होता है आप उसे रख तो लेते हैं। मैं कई परिवारों में जाता हूँ, स्वामी जी स्वामी जी ये हमारा हामिद है। हाँ हामिद है, बड़ा चांगले काम करते स्वामी जी, अरे इतना प्यारा काम करता है। हाँ तो तशा नहीं स्वामी जी, ये वैसा नहीं है। कैसा नहीं? वहाँ वैसा ही नहीं, वो सरतन से जुदा वाला नहीं है। आपला सगड़े ये अपने सारे के सारे नियमों को फॉलो करता है, ये तिलक लगाता स्वामी जी, ये प्रसाद खाता है। अब आपको पता नहीं कि तिलक लगाता है और प्रसाद खाता है और हाथ में गंडे ताबीज पहन लेता है, इससे आप उसे क्या मानने लग गए हैं? यह उनकी जिहाद का एक रूप है। वो अपने मिशन में लगे हैं, वो अपने एक अभियान में लगे हैं। देख लो ना, DG director general, इतनी बड़ी पोस्ट पर बैठे व्यक्ति को उसके ही घर में जा करके उसका ही नौकर बन के कत्ल कर दिया। और बार बार मैं कहता हूं, कई सारे मंत्रियों के जब हम जाते हैं और वो बोलते हैं कि अस्पाक जरा आना। मैंने कहा मंत्री जी, अरे स्वामी जी ये अस्पाक, अरे ये तो बड़ा ही उम्दा गाड़ी चलाता है। मैंने अपने वालों को भी रखा, स्वामी काम नहीं करते। मैं आपको एक जगह की, हमारा एक आदिवासी ट्राइबल क्षेत्र है भारत का, बहुत बड़ा अनुसूचित क्षेत्र है, वहाँ की घटना सुनाता हूँ। वहाँ पर एक मध्य प्रदेश महाराष्ट्र का बॉर्डर पर तोरणमाल के पास में एक जगह है, उसका नाम है बड़वानी। वहाँ पर हमने कुछ प्रकल्प शुरू किए हैं और वहाँ पर जब हम इंटरनेट वालों को हमारा टीम सर्च कर रहा था इंटरनेट लगाने वाले सारे वही लोग, मतलब आपके <laughs> यहाँ पर क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है इसकी पहुँच जाएगी। और वो इंटरनेट का जो कंपनी का ओनर था वो कौन था, हमने उसको बात किया, मैंने कहा ये क्या क्या है जी, ये बोले लगवाना है तो इससे ही लगवाना पड़ेगा, हाँ नहीं तो हम लगाते नहीं, और आप ये कैसी बातें कर। अब मैं आपको बाकी की आगे की जानकारी यह देता हूँ कि आप अपने घर के अंदर जब इन लोगों को रखते हैं और रखने के बाद में जब आप इन पूरी प्रक्रियाओं से गुजरते तो आपका तो क्षण क्षण पल पल आपका मौत के नज़दीक आपको खींचेगा, क्योंकि जब तक उसका ZIHADI रूप आपके सामने आया नहीं तब तक ही आप जिंदा है। जिस दिन उसका ZIHADI रूप आया, अभी तो आपने उससे चाय मंगाया तो वो चाय पॉइजन मिला सकता, आपके खाने में पॉइजन मिला सकता, आपकी कार का ब्रेक फेल करके वो कूद सकता, किसी भी प्रकार। वो तो लाश जला रहा था DG की। DG के घर के आगे सिक्योरिटी कितना रहता, सिक्योरिटी को तोड़ते हुए वो सिक्योरिटी गार्डों को पता नहीं, तब पता चला उनके सिक्योरिटी गार्ड, उनके अंग रक्षक, उनके बॉडी गार्ड्स को कब पता चला, जब उनके शव को जलाने का कोशिश किया। सर तन से जुदा तो कर ही दिया था उसने। और कितने तरीके के साथ यह लोग आपके जीवन के अंदर उतर गए हैं। मैं आपको उदाहरण के लिए बताता हूँ, भारत के सारे बड़े शहरों के अंदर आप आधार कार्ड बनाने वाला, और भारत के बड़े शहर नहीं गांव-गांव तक आप पहुंचे, आधार कार्ड बनाने वाले, आधार कार्ड में नाम नंबर चेंज करने वाले जो एजेंट्स के रूप में बैठते हैं, पोस्ट ऑफिस पर हुए, बैंकों में हुए या अस्पतालों के बाहर हुए, वहाँ पर आप जाकर के चेक कर लो। मैं नहीं कह रहा, आप जाके चेक करो। मेरी बात झूठी निकले तो आप मुझसे आकर के यहाँ कमेंट्स में आकर के हमें कहिए, मेल पर हमें डाल के कहिए कि स्वामी जी आप झूठ बोल रहे हैं। आप देखिए परसेंटेज किनका ज़्यादा रहेगा और वो लोग कौन लोग बैठे हैं और वो लोग क्या खेल खेल रहे हैं। आधार कार्ड, वोटर आईडी, इनका कितना बड़ा स्कैम चल रहा है और इसी स्कैम के नाम पर तो ये इनके घरों में घुस जाते हैं। अभी जिस हत्यारे ने, ZIHADI ने हत्या किया है नासिर, उसका आप यहाँ पर चेहरा भी देख सकते हैं, पूरा सब कुछ देख सकते हैं, स्पष्ट है कि उसकी हत्या किस प्रकार से की। तो साथियों, अब hemant lohiya जी को तो हम ला नहीं सकते, लेकिन आगे कोई hemant lohiya ना बने। हमारे कितने बड़े बड़े धोखे हो गए, आप ध्यान रखा कीजिए। बड़े बड़े हमारे सभी अधिकारियों, मंत्रियों को कहता हूँ कि ज़रा छानबीन करके अपने इन जो भी आपके सर्वेंट हैं, एम्प्लॉय हैं, वर्कर्स हैं, इनको अपने घरों के अंदर जगह दीजिए। आपकी कितनी ही बड़ी कंपनी हो या आपका कितना ही बड़ा ओहदा हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। आप जब तक एक व्यक्ति की पहचान नहीं करते, DG किस काम के आपका मर्डर करके घर के अंदर चला गया। आप तो DG है ना, खाकी वर्दी पहनी है आपने, खाकी वर्दी में भी टॉप वाले आपके सितारे और क्या क्या लग रहे थे वहाँ पर निशान, आपके सिंबल। आपने तो बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर दिया। आपकी नज़रों के अंदर वो सेंसर नहीं कि आप पहचान नहीं पाए रेलवे स्टेशन का टीटी पहचान लेता है किसकी जेब में टिकट है, किसकी जेब में टिकट नहीं है। अब मैं कहता हूं कि इतने शातिर हैं कि DG की हत्या अगर घर में कर सकते तो साथियों आप सामान्य ऑटो वाला तो हमको सलीम भाई मांगता, मांगो, हाँ, किसी दिन होगा तब से। तो मेरे साथी भाइयों और बहनों, आपसे विनम्र निवेदन है कि इस घटना से सीख लीजिए। इतिहास में हुई गलतियों से जो सीख ले वो ही सबसे बड़ा सिखैया होता है, नहीं तो फिर धूम धूम धड़म धड़ैया हो जाएगा, फिर कुछ भी नहीं मिलेगा। मेरी बात सुनिए, मरे निकल जाओगे, कुछ नहीं रहेगा, समझिए अभी भी समय है। और फिर ना कहना कि स्वामी ने ना अपना धर्म निभाया था। हम ये कहेंगे बार बार, हमने ये बार बार जोर जोर से चिल्लाया था, पर तुम्हारी समझ में ना आया और अपना जीवन ऐसे hemant lohiya जी ने गवाया। हमारा वीडियो अधिकारियों तक पहुंचाओ, लोगों, सामान्य लोगों तक पहुंचाओ, जन प्रतिनिधियों तक पहुंचाओ, क्योंकि उनके यहाँ पर भी फलाने मोर्चे का है स्वामी जी रखना पड़ता है। फलाने मोर्चे के अंदर आप जैन को रखिए, सिख को रखिए, यहूदियों को रखिए, पारसियों को रखिए, वो भी तो माइनॉरिटी के हैं। मोर्चे पर क्या कब्जा एक ही समुदाय का हो गया क्या? तो इतना मेरा सभी से कहना है कि वो ना तो अल्प है, हाँ समझिए थोड़ा ना, वो माइनॉरिटी अब नहीं है। वो माइनॉरिटी किस काम की? सेकुलर देश में माइनॉरिटी मेजोरिटी का कोई खेल नहीं चलता, इक्वलिटी का खेल चलता है। तो मैं तो इतना ही कहता हूँ, मेरे मन में किसी के प्रति द्वेष नहीं है। आप समझेंगे कि स्वामी जी किसी खास वर्ग को टारगेट करें, नको नको, मैं तो I love मुस्लिम कहता हूँ, मैं तो घर वापसी अभियान चलाता हूँ। मैं मुस्लिम माँ बहन बेटियों के लिए कितना लड़ता हूँ, उनके लिए कितना टक्कर ले लेता हूँ मैं जिहादियों से, आप सभी को पता है। तो I love Muslims, बहुत प्यार करता हूँ। बट आप लोगों को इस बात को तो समझना होगा कि अपने घर के अंदर किसको आने देना और किसको नहीं आने देना। हाँ, आप चेक करके एक बार देखिए, जो आधार कार्ड वाला, वोटर आईडी वाला मैंने बात कहा। दूसरा, आप लिस्ट निकालिए किन किन अधिकारियों का, किन किन व्यापारियों का उनके ही घर के अंदर घुसे हुए इस प्रकार के गद्दारों ने। संभल के रहना अपने घर में छिपे हुए गद्दारों से, इतना ध्यान रखो। और फिर स्वामी जितेंद्रानंद सरस्वती अपना काम कर रहा है, आप अपना काम कीजिए, हमारे काम में आप सहयोग कर सकते हैं। तो शांत रहें और समझें, विषय की गंभीरता को समझें, आपस में एक दूसरे का कुछ ना करें और हमें बहुत बड़े अभियान को लेकर के सफल करना, माँ भारती को विश्व गुरु बनाना, विश्व गुरु के पद पर आसीन करना, आपस में जातियों के नाम पर, पंथ के नाम पर, मत के नाम पर हमें नहीं बंटना है। हमारा मत एक होना चाहिए, विश्व गुरु भारत। कौन किस शैली से कर रहा है, कौन इसकी भाषा क्या है, किसका शब्द क्या है, इस पर ध्यान ना दें।
आप जबरन में वो फिल्टर ना लगाएं ना, और चश्मा भी ना लगा के बैठे कि ये वैसे कर रहा वो वैसे कर रहा, ऐसे चश्मे सारे चटका दिए जाएंगे ना। तो भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंदू राष्ट्र। हेमंत जी की मौत का बहुत दुख है। आप सभी साथियों से कहना चाहूँगा कि अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। हमारे अभियान को, अपने इस अभियान को मदद करने के लिए आप जो भी सहयोग करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। इस वीडियो को उन लोगों तक पहुंचाइए जो आज भी सेकुलर लिबरल बनने के चक्कर में अपने ही कातिलों को पोसते हैं और हिंदू संतों को कोसते हैं, है ना, सन्यासियों को कोसते हैं। और मठ में पेट बड़ा रखा, अरे पेट चर्बी के गोले बन रहे। बाबा जो काम कर रहे हो ना तो उनको चर्बी चढ़ता है और ना उनके मगज पे कभी भी अहंकार आता है। तो आप चुनिए कि किसके चर्बी नहीं चढ़ी, किसके मगज पे, किसके इसके अहंकार नहीं है, उनसे जुड़िए और साथ में काम कीजिए। राष्ट्र को हमें परम वैभव पर ले जाना है, भारत को हमें विश्वगुरु बनाना, एक ध्येय हमारा है, हमारा राष्ट्र हमें बचाना है और संपूर्ण विश्व धरा से आतंक का सफाया करना है। हिजबुल मुजाहिदीन, लश्कर तैयबा टिचपुंजे लोग हैं, हम मच्छर की नाई मसल सकते, पर कब? जब हम शक्तिशाली होंगे, तब नहीं जब हमारे DG जैसे लोग केचप की बोतल से अपने गले कटवा लेंगे, नक्को नक्को। और ये तब हो रहा है जब आप सोचिए देश के अंदर हिंदुत्व की बयार है और उनके घर के अंदर देखो कौन घुसा बैठा था। तो मारे तो जाने हैं जी अगर घर के अंदर घुसाएंगे तो। बच के रहिए, संभल के रहिए, सावधान रहा, सतर्क रहा, अनशांतता झोपा। ये आप आराम से सोइए, फिर सावधान रहेंगे, सतर्क रहेंगे तो आराम की नींद आएगी। और अगर रखेंगे घर में अपने ऐसे हत्यारों को तो फिर साथ में अपने तैयारी कीजिए अपने अंतिम संस्कार का, क्योंकि पता नहीं आपकी लाश मिले भी कि ना मिले। इनकी लाश भी जला ही रहा था। बस इतना ही कह करके मैं इस हमारे शब्द को विराम देता हूँ। भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंदू राष्ट्र, जय हिंदू राष्ट्र, जय हिंदू राष्ट्र।